Shimla Nagar Nigam की लड़ाई बीजेपी के लिए कितनी आसान रहेगी, बात करने के लिए पूर्व मंत्री Suresh Bhardwaj साहब हमारे साथ मौजूद है। सर, आप तो पूरे हिमाचल की शिमला की राजनीति करते हैं, शिमला नगर निगम के चुनाव की घोषणा हो गई है, बीजेपी के लिए ये लड़ाई कितनी आसान मानकर देख रहे हैं फिलहाल?
देखिए, शिमला में nagar nigam भारतीय जनता पार्टी के पास थी इससे पहले, और पाँच वर्षों में शिमला नगर निगम ने भी और himachal pradesh सरकार ने भी स्मार्ट सिटी के अंतर्गत और अमृत योजना के अंतर्गत जो काम किए हैं वो शायद अंग्रेज़ों के जाने के बाद जो है पहली बार शिमला में इतने काम जो है वो देखे जा सकते हैं। चाहे वहाँ पर जो है वो रोड्स की विड्थ में जो है वो बढ़ोतरी हुई हो या पैदल चलने वालों के लिए हो।
लेकिन सर, इस बार लड़ाई उतनी आसान है क्योंकि अब आप लोग विपक्ष में जा चुके हैं। शिमला की अगर बात करें, ज़्यादातर वहाँ की सीटों पर कांग्रेस का झंडा है, तो लड़ाई तो उतनी आसान नहीं लग रही बीजेपी के लिए, उतने कंफर्टेबल आप लग, लग नहीं रहे।
ये ठीक है, देखिए, कभी भी कोई चुनाव में लड़ाई जो है वो आसान नहीं होती है। चुनाव में लड़ाई लड़ाई होती है और लड़ाई में कोई भी जीत सकता है, इसलिए लेकिन भारतीय जनता पार्टी एक राष्ट्रीय पार्टी है और दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है और हमेशा चुनाव के लिए तैयार रहने वाली पार्टी है, कार्यकर्ताओं की पार्टी है, इसलिए कार्यकर्ता जो है वो पूरी मुस्तैदी के साथ चुनाव
मुद्दे क्या रहेंगे, किन मुद्दों को लेकर बीजेपी nagar nigam में जा रही है?
nagar nigam में पिछले पाँच वर्षों में किया गया काम, प्रदेश सरकार के द्वारा, जयराम सरकार के द्वारा किया गया काम और वर्तमान समय में जो वर्तमान सरकार है, पिछले तीन चार महीनों की जो उनकी कारगुजारी है, उसको लेकर के nagar nigam में भारतीय जनता पार्टी जाएगी। आपका तेल के भाव जो है उन्होंने जो डिपो में मिलता है वो बढ़ा दिया है, डीजल के भाव वैट में बढ़ा दिए हैं, हर चीज़ के रेट्स जो है वो बढ़ रहे हैं, बिजली के रेट्स बढ़ रहे हैं, जो गारंटियां दी थी वो पूरी नहीं हो रही हैं, गारंटियों के स्थान पर जो है वो रेट्स बढ़ते जा रहे हैं। ये nagar nigam में एक बहुत बड़ा मुद्दा रहेगा।
बिल्कुल, देखिए, भारद्वाज साहब का कहना है कि जो जयराम सरकार की उपलब्धियां थी, बीजेपी सरकार की उपलब्धियां थी, उन उपलब्धियों के आधार पर बीजेपी nagar nigam चुनाव में जा रही है। कैमरामैन सूरज के साथ अनिल मोर, Khabrain Abhi Tak, दिल्ली।